नमस्कार, मैं Dr.Dhanpat Mishra MD Medicine आज आपके सामने एक टॉपिक लेके नया आया हूँ। अगर आप CHICKENPOX से परेशान हैं, अगर आपके बच्चे CHICKENPOX से परेशान हैं, आपके घर का कोई भी मेंबर CHICKENPOX से परेशान है, तो याद रखें कि ये बीमारी एक से दूसरे में संक्रमण फैला सकती है। ये एक वायरल डिजीज होती है जो बच्चों में बहुत ही कॉमन है और इसकी शुरुआत ईचिंग और पिंपल से होती है। अगर घर के किसी सदस्य को ये CHICKENPOX हुआ तो ऑब्वियसली वो पूरे घर के सारे सदस्यों को अपने चपेट में ले सकता है। तो हमारे Ayurveda में बहुत ही अच्छे अच्छे औषधियां हैं जो आप भी जानते होंगे। तो आज मैं थोड़ा सा इस पे एक डिस्कशन कर रहा हूँ। जो CHICKENPOX है वो हमारे Ayurveda में आचार्यों ने उसके लिए बहुत ही सिंपल चिकित्सा बताई है। जैसे हम जानते हैं कि CHICKENPOX में पिंपल्स ठीक होने के बाद भी निशान छोड़ जाते हैं। ये निशान ऐसे होते हैं जो सारी उम्र तक रह जाते हैं। तो अगर किसी को CHICKENPOX होता है तो आप याद रखिए, सबसे पहले आप नीम का यूज़ करिए। जो नीम पत्र होता है उसको आप तोड़ के लाइए, उसको अपने बेड पे बिछाइए, उस पे सुलाइए पेशेंट को। बच्चा है या बुजुर्ग है या कोई एडल्ट है, उसको नीम के पत्तों पे सुलाइए। उसके सारे कपड़े नीम में, नीम की पत्ती को पानी में डाल के उबालिए और सारे कपड़ों को उसमें वॉश करिए। एंटीवायरल का गुण होता है नीम की पत्तियों में। तो याद रखें, आपको नीम को अपना फ्रेंड बनाइए और नीम की पत्तियों में वो सारे गुण हैं जो हमें CHICKENPOX से निजात दिला सकते हैं। और नीम के पत्तों पे जब आप सोएंगे तो आपकी त्वचा में अलग सी आ, मतलब अच्छा महसूस होगा, जो ईचिंग की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगा। नीम के साथ साथ एक सेमल होता है। सेमल के स्टेम पे एक कांटे के जैसे उभरे उभरे स्ट्रक्चर होते हैं। अगर आपको सेमल का प्लांट मिलता है, बड़ा वृक्ष मिलता है, तो उसको आप इकट्ठा करिए उसके स्टेम से। उसको जहां भी दाग है, जहां पिंपल्स हैं, उस पे आप पे, पेस्ट घिस के पेस्ट बनाइए और वहां पे अप्लाई करिए। सेमल का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है इसमें। इसके साथ Ayurveda में चंदन का प्रयोग बहुत ही अच्छा बताया गया है। जो ब्लिस्टर्स हो जाते हैं, जो आगे चल के पिंपल्स ब्लिस्टर में कन्वर्ट हो जाते हैं, वहां पे हम चंदनादि तैल का प्रयोग करते हैं या फिर चंदन के पेस्ट को हम वहां पे अप्लाई करते हैं। इससे शीतलता आती है, बर्निंग सेंसेशन दूर होता है और ये जो निशान बनने के चांसेस होते हैं वो एकदम से खत्म हो जाते हैं। तो हमारे पास और भी आयुर्वेदिक मेडिसिन हैं जो इस वायरल इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकता है। अगर आपके घर में ऐसा कोई पेशेंट है जो बहुत परेशान है, दर्द को लेके परेशान है, वो आप मुझसे कांटेक्ट करिए। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप नंबर, आप व्हाट्सएप करिए।
Eight seven nine two three two four zero five six या फिर आप मेरे वेबसाइट पे जाइए W W W dot Dr.Dhanpat Mishra dot com. Chicken pox बहुत ही लाइलाज बीमारी नहीं है, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। आप हमेशा हेल्दी रहिए, फिट रहिए। अगर किसी को हुआ है CHICKENPOX घर में तो बी अलर्ट, आप उस पेशेंट को थोड़ा सा केयर करिए और वायरल इन्फेक्शन घर के सदस्यों को ना फैले उसके लिए आप मुझे कांटेक्ट करिए, मैं आपको और भी ज़्यादा सजेशन दे सकता हूँ। और अपना ख्याल रखिए, भगवान धन्वंतरी आप लोगों की रक्षा करें। इसके साथ फिर मैं अगले, अगले नए टॉपिक के साथ आपके साथ मिलूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर, जय भगवान धन्वंतरी।